भगवान श्री कृष्ण द्वारका के राजा थे, उन्होंने द्वारका नगरी बसाई थी, इसलिए उन्हें द्वारकाधीश भी कहते हैं। शास्त्रों के अनुसार द्वारकाधीश की कृपा होने पर मनुष्य के भाग्य चमक जाते हैं। उनके जीवन की सभी समस्याएं, सभी संकट आसानी से दूर हो जाते हैं और अच्छा समय प्रारंभ हो जाता है। भगवान श्री कृष्ण की कृपा प्राप्ति के लिए जन्माष्टमी को सबसे श्रेष्ठ दिन कहा गया है। जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था, अतः इस दिन उनकी विशेष पूजा अर्चना करनी चाहिए और यदि मनुष्य राशिनुसार जन्माष्टमी के उपाय करें, भगवान वासुदेव का पूजन करे तो उन्हें शीघ्र ही श्रेष्ठ फलों की प्राप्ति होती है। राशिनुसार जन्माष्टमी के उपाय जानिए कि भगवान श्री कृष्ण की राशिनुसार विशेष पूजा अर्चना करके कैसे उनकी कृपा प्राप्त करें। मेष इस राशि के जातकों को राधा कृष्ण जी का गंगाजल से अभिषेक करना चाहिए। मेष राशि के जातक कृष्ण कन्हैया को दूध से बनी मिठाई, नारियल के लड्डू एवं माखन मिश्री का भोग लगाएं और तुलसी की माला से ऊं नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। अगर भगवान के जाप के बाद उन्हें फल में अनार अर्पित करें, इससे उन्हें अपने कार्यों विशेष सफलता मिलेगी। तारांकन वृषभ वृषभ राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का पंचामृत से अभिषेक करके उन्हें छेने की मिठाई, रसगुल्ले या पंजीरी का भोग लगाना चाहिए। वृषभ राशि के जातक कमल गट्टे की माला से श्री राधा कृष्ण शरणम मम मंत्र की ग्यारह माला का जाप करें। वृषभ राशि के जातक भगवान को मखाने भी अवश्य ही अर्पित करें, इससे उनको जीवन में मनवांछित फलों की प्राप्ति होगी। तारांकन मिथुन मिथुन राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का दूध से अभिषेक करके उन्हें पंचमेवा, खोए या काजू की मिठाई और केले का भोग लगाना चाहिए। मिथुन राशि के जातक श्री राधाय स्वाहा मंत्र की ग्यारह माला का तुलसी या स्फटिक की माला से जाप करें और फलों में केले अर्पित करें, इससे उनको जीवन में यश की प्राप्ति होगी। तारांकन कर्क कर्क राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का घी से अभिषेक करके उन्हें केसर अथवा खोए की बर्फी भोग लगाना चाहिए। कर्क राशि के जातक श्री राधा वल्लभाय नमः मंत्र की पांच माला का जाप करें और और फलों में पानी वाला नारियल चढ़ाएं, इससे उन्हें पारिवारिक सुख की प्राप्ति होगी। सिंह सिंह राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का गंगाजल में शहद मिलाकर अभिषेक करके उन्हें लाल पेड़े और गुड़ का भोग लगाना चाहिए। सिंह राशि के जातक ऊ विष्णवे नम मंत्र का जाप करें और प्रभु को बादाम, मिश्री और फलों में अनार या सेब अर्पित करें। इससे उन्हें जीवन के सभी क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी, उनके शत्रु उनका कुछ भी अहित नहीं कर पाएंगे। तारांकन कन्या कन्या राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का दूध में घी मिलाकर अभिषेक करके उन्हें मेवे से अथवा दूध से बनी मिठाई का भोग लगाना चाहिए। कन्या राशि के जातक ह्रीं श्रीं राधाय स्वाहा मंत्र की ग्यारह माला का जाप करें और भगवान को लौंग, इलायची, तुलसी दल, पिस्ता, हरा पान और फलों में अमरूद या नाशपाती का भोग लगाना चाहिए।
इससे उन्हें जीवन में ऐश्वर्य की प्राप्ति होगी। तारांकन तुला तुला राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का दूध में शक्कर मिलाकर अभिषेक करके उन्हें खोए की बर्फी या कलाकंद का भोग लगाना चाहिए। तुला राशि के जातक ली कृष्ण ली मंत्र की ग्यारह माला का जाप करें और उन्हें बादाम, माखन मिश्री एवं फलों में केले का भोग लगाएं। इससे उनके जीवन की सभी परेशानियां धीरे धीरे समाप्त। तारांकन वृश्चिक वृश्चिक राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का पंचामृत से अभिषेक करके उन्हें गुलाब जामुन अथवा गुड़ की मिठाई का भोग लगाना चाहिए। वृश्चिक राशि के जातक श्री वृंदावनेश्वरी राधाय नमः मंत्र की कम से कम पांच माला का जाप करें और उन्हें पंचमेवा एवं फलों में पानी वाला नारियल अवश्य ही चढ़ाएं। इससे उनके सभी काम आसानी से बनने लगेंगे। धनु धनु राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का दूध और शहद से अभिषेक करके उन्हें खोए की पीली या बेसन की मिठाई का भोग लगाएं। धनु राशि के जातक ऊं नमो नारायणाय मंत्र की पांच माला का जाप करें और उन्हें कोई भी पीला फल चढ़ाएं। इससे भाग्य प्रबल होगा। तारांकन मकर मकर राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का गंगाजल से अभिषेक करके उन्हें लाल पेड़े अथवा गुलाब जामुन का भोग लगाएं। मकर राशि के जातक ऊं ली गोपी जनवल्लभाय नमः मंत्र का जाप करें और फल में अंगूर और मीठा पान चढ़ाएं। इससे उन्हें अपने व्यापार कारोबार में अभीष्ट लाभ की प्राप्ति होगी। तारांकन कुंभ कुंभ राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का पंचामृत से अभिषेक करके उन्हें लाल अथवा भूरे चॉकलेटी रंग की मिठाई का भोग लगाएं। कुंभ राशि के जातक ऊं नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र की ग्यारह माला का जाप करें और मेवे, बादाम, काजू, किशमिश, पिस्ता, अखरोट, गुड़ एवं फलों में चीकू या सेब चढ़ाएं। इससे इन्हें जीवन के सभी क्षेत्रों में मनवांछित लाभ की प्राप्ति होगी। तारांकन मीन मीन राशि के जातकों को भगवान श्री कृष्ण का पंचामृत से अभिषेक करके उन्हें मेवे की मिठाई का भोग लगाएं। मीन राशि के जातक ऊं ली गोकुलनाथाय नमः मंत्र का जाप करें और भगवान को इलायची और नारियल एवं फलों में कोई भी मौसमी फल अर्पित करें। इससे इनके सभी कार्य आसानी से बनने लगेंगे।